Hello Friends, तो आज जो हम video लाए हैं वो LED light का है। तो LED Beam ही कंपनी है फ्रेंड्स, और इस तरह से दिखती है, ठीक है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स कई चीज़ें दी गई है, मैं आपको बता देता हूँ जो LED Beam है उसकी क्या क्या खासियत है। तो पहला जो है वो इजी इंस्टॉलेशन लिखा हुआ है, देखिए आप। और सेकंड जो है वो लिखा हुआ है इंस्टेंट ऑन, ठीक है, और कंसनट्रेट है, तो हम देख लेंगे आगे। तो फ्रेंड्स जो हीट है उसके लिए दिया गया है फास्ट हीट डिसिपिटेशन। तो जो बल्ब है अगर वो गर्म होता है तो उसको जल्दी ठंडा करने के लिए ये चीज़ दी गई है इसमें, ठीक है। तो आगे देख लेते हैं इसके अंदर क्या क्या है। ये कुछ इसके मॉडल नंबर है। जो ये LED light है वो इन इन में फॉर्मेट में आती है। हमारे पास जो light है एच फोर में है, तो एच फोर एच उन्नीस दोनों में ये लग जाती है, ठीक है फ्रेंड्स। बाकी इसके सपोर्ट इतने सारे जो सपोर्ट है उसमें भी आती है। आपको पता है कि हर car में अलग अलग तरह की light लगती है, तो उसके लिए अलग अलग कार होल्डर आता है फ्रेंड्स। वो ये वो ये शो करता है एच फोर को। तो मारुति की कारें जो हैं अधिकतर स्विफ्ट वगैरह, वेगनार और इसके अलावा डिज़ायर है, ठीक है। तो जितनी भी मारुति की है उस सभी में अधिकतर एच फोर ही बल्ब लगता है, तो एच फोर बल्ब भी इसके अंदर है, ठीक है। साइड में देख लेते हैं, यहाँ पर भी LED Beam लिखा हुआ है और एड्रेस भी है उसका LED Beam, ठीक है, टेक डॉट कॉम। और यहाँ पर इसका लोगो दिया गया है LED Beam का, और इस साइड में ये है। और पीछे की साइड देख लेते हैं फ्रेंड्स क्या है। तो पीछे की साइड में आप देख सकते हो कि LED के जो मेन फीचर्स है वो दिए गए हैं। 360 डिग्री एडजस्टेबल है, ठीक है। light सोर्स जो है बिग चिप है इसके अंदर, और बिग चिप कौन सी ये भी बताया इन्होंने। डुअल कॉपर है, ठीक है। तो जो हीट के लिए, जो ठंडा करने के लिए वो बेस्ट है, क्योंकि कॉपर होना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। एल्यूमिनियम होगा तो जल्दी ख़राब हो जाएगी, तो यहाँ कॉपर है तो काफ़ी बेस्ट है। हाउसिंग मटेरियल है, ठीक है। और हाउसिंग मटेरियल में दिया गया है, मतलब हाउसिंग मटेरियल का मतलब फ्रेंड्स जो बनी हुई है ऊपर से कोटेड वो किस तरह से है। ऑपरेटिंग टेम्परेचर है, ठीक है। और लाइफ स्पान की कब तक चल सकती है, ठीक है। तो पचास हज़ार हावर्स तक ही ये नॉर्मल कंडीशन में आराम से काम करेगी, तो काफ़ी होते हैं। तो हम इसे ओपन करके देखते हैं फ्रेंड्स किस तरह से ये आई है और किस तरह की दिखती है। तो मैं इसे ओपन करके आपको बताता हूँ फ्रेंड्स वापस। तो इस तरह की जो LED light है फ्रेंड्स वो white कलर में और येलो कलर में दोनों तरह से आती है। आप चाहें तो white भी ले सकते हैं, आप चाहें तो येलो भी ले सकते हैं, ठीक है। इसका जो Buy Link है वो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा, आप वहाँ से जाके बाई कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और इसमें सिंगल बल्ब भी आप चाहें तो मंगा सकते हैं बाइक वगैरह के लिए, और अगर आपको car के लिए चाहिए तो वो भी अवेलेबल है। और car में फ्रेंड्स मैंने बताया कि अलग अलग वर्जन जो है वो अवेलेबल है, आप चाहें तो कोई सा भी वर्जन ले सकते हैं। तो जैसा भी आपको चाहिए हो फ्रेंड्स वो आप देख लीजिएगा, मैं सबके Buy Link दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में।
ठीक है। और इसका जो फीचर्स है फ्रेंड्स वो वारंटी के साथ में है, तो ये बेस्ट चीज़ है, क्योंकि अमेजन और फ्लिपकार्ट पे मैंने देखा है कि वो वारंटी क्लेम नहीं करते हैं, तो वो एक थोड़ा सा इशू हो जाता है कि अगर मान लो आपकी LED ख़राब आ गई तो आप उसको कैसे चेंज करेंगे। यहाँ पर वो इशू नहीं है, तो ये काफ़ी अच्छी बात दी है उन्होंने। बॉक्स क्या है फ्रेंड्स, काफ़ी पैक है, तो हम देख लेते हैं खोल के। ये देखिए, तो हमारे पास क्या क्या आया है ये यहाँ पर बताया गया है फ्रेंड्स। सबसे पहले तो जो है वो प्रोडक्ट मैनुअल है, तो 120 वाट की LED है और इसका जो ल्यूमन है वो बाईस हज़ार ल्यूमन है, तो बेस्ट चीज़ है। 120 वाट काफ़ी होता है फ्रेंड्स। जनरली जो मारुति वगैरह की कार आती है उनमें पचपन वाट ही का ही बल्ब आता है, तो पचपन वाट से बेस्ट है कि यहाँ 120 वाट मिल रहा है। और इसकी ये खासियत रहती है LED बल्ब की कि ये हीट नहीं करते हैं, तो इससे जो हमारे आगे की जो light है वो पीली नहीं पड़ती है जल्दी से, क्योंकि हमने देखा है कि जनरली जब हम हेलोजन बल्ब लगाते हैं उसमें जो येलो कलर की रोशनी देते हैं वो हमारे आगे की light जो है उसको येलो कर देते हैं, ठीक है, थोड़े दिनों बाद में। तो उसके लिए ये बेस्ट है कि ये light जो है आपके जो LED है, जो आपके light का जो फेस है, सरफेस है, उसको बिल्कुल जैसा नया है वैसा का वैसा रखती है, काफ़ी दिनों तक वो चलती है। तो ये LED स्ट्रक्चर में क्या क्या है हम देख लेते हैं इसके मैनुअल इंस्ट्रक्शन में। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, जो सॉकेट वगैरह है जो लगाने का तरीका है वो यहाँ बताया गया है कि किस प्रकार से हमें लगाना है, ठीक है। तो उसका नंबर वाइज इन्होंने बताया है फर्स्ट नंबर पे, ठीक है, फिर सेकंड, थर्ड, फोर्थ। तो ये इंस्ट्रक्शन मैनुअल है इसमें, ठीक है। मैं आपको और पास दिखाता हूँ, देखिए। तो फर्स्ट पे दिया हुआ है इसमें, ठीक है, ओपन द डस्ट कवर. तो ये जो डस्ट कवर है प्लास्टिक ऐसे ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद में इसका जो हेलोजन बल्ब है फ्रेंड्स जो पहले का लगा हुआ है उसको हटाना है, ठीक है। और हटा के आपको ये आपका जो ये LED बल्ब है इसको इंस्टॉल करना है इस प्रकार से। तो इसमें अलग अलग इंस्ट्रक्शन मैनुअल दिखाए गए हैं कि किस प्रकार से आपको लगाना है। और यहाँ पर इसके टाइप बताए गए हैं, ठीक है। और ये जो कार है उस कार के लिए बताया गया फ्रेंड्स के जो बल्ब है वो किस प्रकार से प्लस और माइनस का है दूर पास के करने के लिए, ठीक है। और इसमें जितने भी बल्ब की जो क्वालिटी है, जो टाइप है वो बताए गए हैं कौन कौन से टाइप इसके इंस्टॉलेशन स्टेप आते हैं। तो जो भी आप बल्ब मंगाएंगे, जिस प्रकार का मंगाएंगे, उनके साथ इस तरह का इंस्ट्रक्शन मैनुअल जरूर आएगा, ठीक है। तो आगे देख लेते हैं, ये स्ट्रिप आई है फ्रेंड्स जो बल्ब है उसको बांधने के लिए, जो वायर वगैरह है, ठीक है, उनके लिए है, ठीक है। तो इसी को साइड में रखते हैं हम और देखते हैं क्या क्या है हमारे पास। तो इसके अलावा फ्रेंड्स दो बल्ब आए हैं, तो बल्ब किस तरह से है ये देखिए आप, ये सिंगल बल्ब में निकाल के दिखाता हूँ आपको। तो फ्रेंड्स देखिए बल्ब मैंने आपको बताया कि एच फोर है, तो इस तरह के एच फोर बल्ब में या एच उन्नीस में इस तरह के तीन जो है प्लग पिन निकले हुए आते हैं, प्लग बोलिए पिन बोलिए, तो प्लग के अंदर जो इस तरह के पिन है वो वहाँ जाके सॉकेट में लग जाते हैं डायरेक्ट, तो डायरेक्ट इंस्टॉलेशन है, तो इसमें कोई कटवट का भी लगाना नहीं पड़ता आपको, वायर नहीं काटना पड़ता, डायरेक्ट इंस्टॉलेशन हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आप इसके लिए तो कितना हैवी बेस, बहुत ज़्यादा वजन है फ्रेंड्स, और काफ़ी अच्छा इसमें इसका रेगुलेटर बोल लीजिए तो वो दिया गया है। ये LED की सेफ्टी के लिए है फ्रेंड्स। और यहाँ पर देखिए जो LED है उसमें पीछे की साइड में फैन है, फैन फ्रेंड्स, तो यहाँ फैन दिया गया है, देखिए आप, तो ये हीट को, हीट के लिए दिया गया है। और इस साइड में LED है तो ड्यूल LED है फ्रेंड्स, इधर भी देखिए आप, और इस तरह से इस तरह भी डबल LED है, ठीक है। और दोनों तरफ काफ़ी ही अच्छा दिया गया है। मैं इसका इंस्टॉलेशन video बनाऊंगा फ्रेंड्स और आपको दिखाऊंगा भी सही कि जो येलो जो light है हेलोजन की, उसकी रोशनी कितनी होती है <clears throat> नाइट के अंदर और इसकी रोशनी कितनी होती है नाइट के अंदर। तो इसका एक अलग से सेपरेट video बना दूंगा क्योंकि video काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो वो भी आप ज़रूर देखिएगा। अभी मैं केवल LED के जो unboxing video वही दिखा रहा हूँ, इंस्टॉलेशन भी दिखाऊंगा आपको, ठीक है। तो ये फर्स्ट वाला था और सेकंड वाला बल्ब जो है वो यही सेम इसी तरह से है, ठीक है। तो इसमें लेफ्ट राइट का कुछ रहता नहीं है फ्रेंड्स, आप किधर भी लगा सकते हैं, ऐसा नहीं कि अगर इसको लेफ्ट में लगाएं इसको राइट में लगाएं, ठीक है। तो कहीं इसमें ऐसा लिखा हुआ नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें। और ये बॉक्स था, ठीक है। तो जो LED है इसका Buy Link डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा आपको। अगर video अच्छा लगे तो subscribe जरूर करिएगा फ्रेंड्स Channel को। और ये फ्रेंड्स कोई प्रमोशनल video नहीं है, ये मैंने खुद ने परचेज़ किए हैं, ठीक है। अगर आपको ये परचेज़ करना है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके वहाँ से बाय कर सकते हैं। और subscribe जरूर करिएगा फ्रेंड्स Channel को। video अच्छा लगे तो like करेगा। Okay, thank you friends, bye.